Hello friends, good morning to all of you. आज है 9 मार्च 2020 और जैसा कि आप सबको पता है, हम डेली CURRENT AFFAIRS के सीरीज में 100 से 150 अलग से जीएस के फैक्ट्स भी रिवीजन कराते हैं। अलग से जीएस का आपका टोटल रिवीजन हो जाता है, जो कि बहुत ही बेहतरीन बात है। अगर आप लोग इस वीडियो को, इस तरीके के वीडियो को लास्ट तक देखते होंगे तो I hope आपको इसका इंपॉर्टेंस पता होगा। साथ ही में हम लोग मैप भी देखते हैं और रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को भी देखते चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, आईसीसी टी ट्वेंटी महिला विश्व कप को किस देश ने जीत लिया है? ये तो आपको पता ही होगा। वैसे इससे जो रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है उसको भी हम लोग देखेंगे। तो ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका, इसमें से राइट आंसर कौन होगा? तो इसमें से राइट आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। और ये सातवां संस्करण था आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का, ठीक है। और ये कहाँ हुआ था ये याद रखना है। जो जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसे आप लोग याद रखें। ये मेलबर्न में हुआ था, सातवां संस्करण है। ऑस्ट्रेलिया ने इसे पांचवी बार जीत लिया है। तो ये इम्पोर्टेंट चीज़ है। कितने से? तो पचासी रन से जीत लिया है, ठीक है। और जितने भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसे हमने बता दिया। और इस बार का जो men's T men's world cup है उसे किसने जीता था? तो उसे न्यूजीलैंड को हरा के इंग्लैंड ने जीता था। और player of the series Ben Stokes. और ये सब तो आपको पहले से भी पता होगा। और ठीक है, तो साउथ अफ्रीका में क्या हुआ था, कौन सा क्रिकेट का मैच इस बार चल रहा था साउथ अफ्रीका में, प्लीज़ बताइए। अंडर 19, ओके। तो आपको ये समझना चाहिए और याद रखना चाहिए। अंडर 19 वर्ल्ड कप जो है वो साउथ अफ्रीका में आयोजित किया जा रहा था, जिसे बांग्लादेश ने इस बार पहली बार जीत लिया है। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। पांचवी बार ऑस्ट्रेलिया ने ये मैच जीत लिया है। नेक्स्ट देखते हैं, कितने महिलाओं को इस बार नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जिस दिन जो 8 मार्च होता है उस दिन इसको सेलिब्रेट करने के लिए भारत सरकार के द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार राष्ट्रपति वितरित करते हैं, जिसमें नारी जो हैं उनकी अलग से अचीवमेंट को दिखाया जाता है और बहुत ही बेहतरीन उनकी उपलब्धियों को सम्मानित किया जाता है। तो ये इस बार 12 महिलाओं को दिया गया और बहुत ही ये ज़रूरी चीज़ है कितने लोगों को दिया गया, तो आपको ये याद रखना है 12 महिलाओं को। नेक्स्ट जो है अगला क्वेश्चन है, डेविस कप किससे संबंधित है? डेविस कप क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि रोहन बोपन्ना और उनके साथी जो हैं उन्होंने क्वालिफाई कर लिया है। तो आपको ये जानना चाहिए, क्वेश्चन पूछा जाता है डेविस कप किससे संबंधित है। एक, एक चीज़ और है दोस्तों, अगर आपको खेल और उससे रिलेटेड कप की ज़रूरत है, कप मतलब पूछे जाते हैं कि कौन सा कप किससे संबंधित है और कौन सा खिलाड़ी किससे संबंधित है, इससे अगर आपको अलग से वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता दें, ठीक है। तो डेविस कप जो है lawn tennis, table tennis, hockey, football, तो ये लॉन टेनिस से संबंधित है। इसलिए मैं अलग से एक वीडियो लाने की सोच रहा हूँ जो कि बहुत ही बेहतरीन होगा, क्योंकि जीएस में ये अक्सर पूछ दिया जाता है।
अब बात करते हैं अगला, यस बैंक के नए प्रशासक किसे नियुक्त किया गया? Option A Prashant Kumar, Rajnish Kumar, Rana Kapoor और डी कोई नहीं। तो इसमें जो है यस बैंक बैंक के नए प्रशासक नियुक्त किए गए हैं प्रशांत कुमार, ठीक है। प्रशांत कुमार को नए प्रशासक नियुक्त किया गया। प्रशासक आपको यस बैंक के बारे में पता ही है, इसने अपने आप को डिफॉल्टर घोषित कर लिया था और अब लिमिट लगा दिया था आरबीआई ने इसके जो खाता धारक हैं उस पर कि पचास हज़ार से ज़्यादा एक महीने में नहीं निकाल सकते हैं, ठीक ना। और रजनीश कुमार की बात करें तो ये एसबीआई के अभी हेड हैं, ठीक है। और एसबीआई ने ही एक रिजोल्यूशन पास करके यस बैंक को बचाने का रिजोल्यूशन पास किया है और बचाने की प्रयास कर रही है। एसबीआई पता है आपको, largest public sector bank of India, ये भारत की सबसे बड़ी पब्लिक सेक्टर बैंक है। और राणा कपूर कौन है? तो ये यस बैंक के एमडी एंड सीईओ थे जिन्हें इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, राणा कपूर को जरूर याद रखिए क्योंकि इनकी नाम जो है इस बैंक से जुड़ी हुई है। अगला जो है क्वेश्चन, नैनो विज्ञान पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? ऑप्शन ए कोलकाता, पुणे, विशाखापत्तनम और कुन्नूर। तो ये जो है नैनो विज्ञान एवं नैनो प्रौद्योगिकी मतलब नैनो साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का आयोजन जो है वो कोलकाता में हुआ, ठीक है। और पुणे में क्या होगा? तो पुणे में एक सौ आठवां विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट जो है विशाखापत्तनम, तो आपको पता ही है मिलन 2020 जो कि बहुराष्ट्रीय नेवी का एक्सरसाइज है, उसका आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये विशाखापत्तनम में। कन्नूर से आपको क्या याद आता है? तो Indian history congress, Indian history congress का जो सम्मेलन हुआ था वो कन्नूर में किया गया था। एट्टीथ मतलब अस्सीवां संस्करण था ये हिस्ट्री कांग्रेस का। अब बात करते हैं कोलकाता, ये पश्चिम बंगाल की राजधानी है, आपको पता ही है। कोलकाता में दो पोर्ट भी है, एक तो कोलकाता पोर्ट और एक हल्दिया, ठीक है। और ये जो है हुगली नदी के किनारे है। बंगाल का शोक किसे कहते हैं? तो ये दामोदर नदी को कहते हैं, आपको पता है। एक क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है? तो विक्टोरिया मेमोरियल है कोलकाता में, ठीक है। और बंगाल विभाजन कब किया गया था आपको पता ही है, तो 1905 में बंगाल विभाजन किया गया था। और फिर इसको रद्द कब किया गया? तो 1911 में इसको रद्द किया गया। और उसी 1911 में रद्द करने के साथ ही 1912 से भारत की नई राजधानी कौन सी हो गई? तो कोलकाता से ट्रांसफ़र करके नई दिल्ली को कर दिया गया। तो ये सारे फैक्ट्स जो हैं मैं बताया आपको, ये सब आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, इसीलिए हमने इसे देखते चलते हैं ताकि आपका रिवीजन अच्छा हो। तो जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों, आप लोग लाइक बहुत कम करते हैं, और कमेंट जरूर करें जो मैं क्वेश्चन पूछता हूं उसके बारे में, ठीक है। तो ये हो गया अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कोलकाता में। कोलकाता किससे रिलेटेड? सुंदरवन डेल्टा पूछा जाता है कहाँ है, तो ये जो है कोलकाता में है। और अगर पश्चिम बंगाल के कुछ नेशनल पार्क्स की बात करें तो एक जो है Gorumara national park, Gorumara national park, Sundarban national park, Singalila national park, सिंगालीला नेशनल पार्क, ये सब जो है कहाँ है? तो ये सब पश्चिम बंगाल में है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री का नाम है ममता बनर्जी और जगदीप धनखड़ वहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है। ये सब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप जरूर याद रखिए, ठीक है। विशाखापत्तनम से आपको क्या याद आता है? विशाखापत्तनम जो भारत का ऐसा बंदरगाह है जो सबसे गहरा बंदरगाह है, ठीक ना। तो आपको ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चपचार कूट त्यौहार का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो ऑप्शन ए मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, असम और मणिपुर। तो इसका राइट आंसर होगा मिजोरम। और इससे रिलेटेड और भी जो फेस्टिवल मनाए जाते हैं और सब राज्यों में, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले सबसे पहले हम अरुणाचल प्रदेश की बात करेंगे। तो यहाँ का जो डांस सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछा गया है वो पूछा जाता है मुखौटा नृत्य। मुखौटा नृत्य जरूर याद रखिए कहाँ का है, तो ये अरुणाचल प्रदेश का है। दूसरा जो है मुखौटा नृत्य या वार डांस, वार जो लड़ाई करके डांस करते हैं, वार डांस या मुखौटा या फिर मास्क डांस, ये दोनों जो है बहुत बार पूछा गया है अरुणाचल प्रदेश। साथ ही साथ रिसेंटली अरुणाचल प्रदेश के तवांग फेस्टिवल का आयोजन किया गया था, ठीक है, तवांग फेस्टिवल का। और सिरुई लिली फेस्टिवल जरूर याद रखिएगा, सिरुई लिली फेस्टिवल, इसका आयोजन किया गया था मणिपुर में, ठीक ना। तो ये सब जरूर आपको याद रखना चाहिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। अब मिजोरम जो आपने ऊपर देखा था उससे कुछ और भी जो फेस्टिवल है उनको ज़रूर देख लीजिए। तो मिजोरम में जो है चेरोकन एक त्यौहार मनाया जाता है, चेरोकान, ठीक है। आप अगर इन सब नृत्य का और फोक डांसेज और जो भी त्यौहार है इनका लिस्ट आप देखना चाहते हैं तो हमारे रिसेंट वीडियो में जाके आप आराम से देख सकते हैं, उसे हमने अपलोड कर दिया है। मैं उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में या फिर ऊपर जो तीन डॉट आपको इस साइड दिख रहे होंगे उस पर दबाएंगे तो आ जाएगा, ठीक है, जो क्लासिकल डांसेज हैं उसकी। असम का देख लेते हैं तो असम का सत्रिया नृत्य, सत्रिया जो फेस्टिवल होता है वो सबसे ज़्यादा फेमस है, सतारिया इसको कह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बिहू, बिहू असम का सबसे फेमस है। बिछुआ, बिछुआ भी बिहू की तरह ही है, ठीक है, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। नाट पूजा एक इनका जो है सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। जो जो मैं बता रहा हूँ वो पूछा गया, इसलिए ये ज़रूरी हो जाता है। अभी हमने वेस्ट बंगाल देखा था तो वेस्ट बंगाल का कीर्तन जो है वो सबसे ज़्यादा फेमस है, ठीक है। अब बात करते हैं नागालैंड के। नागालैंड के कुछ जो डांस है उनको देख लेते हैं। तो एक तो है नागा डांस होता ही है, साथ ही साथ उसके साथ रिलेटेड जो है वो होता है चोंग, चोंग, उसके बाद खईवा, खईवा, ये दोनों डांस जो है नागालैंड के बहुत ही ज़्यादा फेमस है। मणिपुर की अगर बात करें तो मणिपुर के कुछ और डांस हैं उसको देख लेते हैं। मणिपुर में मणिपुरी आपको याद रहना चाहिए क्योंकि ये क्लासिकल डांस है, मैंने प्रीवियस डे के CURRENT AFFAIRS में भी बताया था। राखलनाथ, महारास, ये सब जो हैं महारास, ये सब इसके डांस हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं और चपचार कूट हो गया। नेक्स्ट जो है यूक्रेन के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? तो ये जो है डेनिस सिगमल, व्लादिमीर जेलेंस्की, मोहिदीन मासिन और जने जनसा जनेजा जनसा। तो आपको ये पता होगा, मैंने कल ही बताया था कि व्लादिमीर जेलेंस्की जो है वहाँ के प्रेसिडेंट हैं और वहाँ के जो प्रधानमंत्री बन गए हैं वो डेनिस सिगमल बन गए हैं। अब मोहिदीन यासीन ये कहाँ के नए पीएम बने हैं? तो ये मलेशिया के नए पीएम बने हैं। इसमें जितने भी ऑप्शन हैं वो सारे आपको करंट से रिलेटेड हैं। तो ये मलेशिया के पीएम हैं, मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर और यूक्रेन की राजधानी क्या है? क्यू, ठीक है। अब बात करते हैं जनेजा जनसा। जनेजा जनसा जो है स्लोवेनिया के पीएम बने हैं और मैंने कल ही इसे पढ़ाया था। अगर कल के CURRENT AFFAIRS आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसे जाके देख लीजिए, क्योंकि कल मैंने दो दो मैप इंक्लूड किया था और बहुत सारे जीएस आपके रिवीजन कराए थे। तो जनेजा जनसा जो हैं यूक्रेन के नए पीएम बन गए हैं। जनेजा जनसा नहीं, सॉरी सॉरी, ये तो स्लोवेनिया के पीएम हैं और ये डेनिस सिगमल जो है यूक्रेन के नए पीएम हैं। So it's my fault, pardon me. Next जो है एथ बिम्स बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? कोलंबो, ढाका, काठमांडू, थिम्पू। तो ये देखिए मैंने मैप के साथ इसे इंक्लूड किया और इसे मैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको बताऊंगा कि आप कभी भूल नहीं पाओगे। तो ये जो है पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया कोलंबो, जो कि श्रीलंका की कमर्शियल कैपिटल है और इसकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल एक तरीके से जो क्वेश्चन आया हुआ है वो कहाँ है? तो ये जयवर्धनपुरा कुट्टे है। ढाका बांग्लादेश की राजधानी है, टाका वहाँ की करेंसी है और श्रीलंका जो है श्रीलंकन रुपया यहाँ की करेंसी है। काठमांडू जो है नेपाल और नेपाली रुपया वहाँ की करेंसी है, ने राजधानी है काठमांडू। और सार्क जिसका आप नाम जानते हो, सार्क का मुख्यालय है काठमांडू, ठीक है। थिम्पू जो है भूटान की राजधानी है और नगल्ट्रम वहाँ की करेंसी है। तो आपको कुछ अलग तरीके से वीडियो चाहिए तो आप भी वो भी मुझे कमेंट कर सकते हो। अब जो है पहले बात कर लेते हैं बिम्स्टेक की स्थापना कब हुई थी। तो बिम्स्टेक की स्थापना हुई थी 1997 में, ठीक है। और बिम्स्टेक में कितने देश हैं उन्हें हम लोग मैप से और ट्रिक से दोनों से याद करेंगे। सबसे जो पहला है इंडिया, तो आपको पता ही है। उसके बाद नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड और इसमें पाकिस्तान मेंबर नहीं है, तो आपको याद रखना। अब इन सारे देशों को याद कैसे करेंगे? तो बिम्स्टेक, ठीक है, भूलना नहीं, बिम्स्टेक को नहीं भूलना है, ऐसा ट्रिक बना के रखिए। अब देखिए ये कैसे याद होगा आपको आराम से। बी से हो गया बांग्लादेश, ई से इंडिया, एम से म्यांमार, ठीक है, एस से श्रीलंका, टी से थाईलैंड हो गया। और भूलना से भूटान और एन से, एन से, एन से क्या, नेपाल। तो I hope आपको ये पूरा याद हो जाएगा, बिम्स्टेक भूलना नहीं, ये मस्त ट्रिक है और इससे बढ़िया ट्रिक कोई आपको बता ही नहीं सकता है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये है बांग्लादेश की राजधानी ढाका में, जहाँ पे चिल्ड्रन फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया था और ढाका आर्ट फेस्टिवल का भी आयोजन किया गया था। तो ये जो है इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप ज़रूर याद रखिए, क्योंकि ये जो है आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ संतानवे में। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आपको पता ही है, ये मनाया गया 8 मार्च को। और इसका तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है वो मनाया गया 8 मार्च को, और इसकी थीम बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसकी थीम इस बार की थी I am generation equality realising women's right. तो ये जो है इस बार की थीम थी। 13 फरवरी को नेशनल वीमेन डे मनाया जाता है और ये अंतर्राष्ट्रीय है। 3 मार्च को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है, आपको ये याद रखना चाहिए। और इसमें जो है 3 मार्च वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, इसके बारे में बेहतरीन तरीके से मैं बताया था पिछले वीडियो में। तो I am generation equality realising women's right, इसको थीम को जरूर याद रखिए क्योंकि ऐसे जो फेस्टिवल होते हैं उनके थीम पूछ लिए जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, Times of India sports person of the year award 2019 किसे दिया गया? Option A PV Sindhu, B Rohit Sharma, Virat Kohli, Kapil Dev. तो ये जो है पीवी सिंधु को sports person of the year award दिया गया, रोहित शर्मा को cricketer of the year award दिया गया है। तो ये दोनों चीज़ें आप ज़रूर याद रखिए। और ये चूँकि पीवी सिंधु को दिया गया इसलिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। पीवी सिंधु जो है बैडमिंटन के बी डब्ल्यू एफ मतलब बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन जीतने वाली भारत की पहली महिला बन गई थी और इन्हें ये अवार्ड इसी के उपलक्ष्य में दिया गया है। साथ ही साथ कुछ और अवार्ड्स को भी हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। ग्लोरियस बेस्ट मोमेंट का एक स्पोर्ट्स का अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये सचिन तेंदुलकर को दिया गया था। ये जरूर याद रखिएगा, glorious best moment special moment of the game award किसे दिया गया? तो सचिन तेंदुलकर को। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड कप जब 2011 में इंडिया जीती थी तो सचिन तेंदुलकर को सबने कंधे पे उठाकर पूरे ग्राउंड में घुमाया था। तो ये जो है बेस्ट मोमेंट अवार्ड इसलिए सचिन तेंदुलकर को दिए गए थे। कपिल देव को जो है स्पोर्ट्स का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया था। अगर आप लोग पुराने current affairs देखे होंगे तो मैंने बताया था उसमें E S P N life time achievement award जो है वो कपिल देव को दिया गया था। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स जरूर याद रखिए। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएं कि आपका ये वीडियो मुझे कैसा लगा और जो भी मैंने पूछा है आपसे उसका जवाब जरूर दीजिए कि क्या आपको जो उस तरीके के वीडियो चाहिए जिसे मैंने पूछा था 5 नंबर में। चलिए, थैंक यू सो मच।